नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the Khabardar news. भारतीय लोकतंत्र का एक प्रमुख स्तंभ अगर कहें तो पंचायती राज व्यवस्था है, क्योंकि कहा जाता है कि भारत की आत्मा गांवों में निवास करती है और राजनीति तब तक पूरी तरीके से सफल नहीं मानी जा सकती है जब तक राजनीति में युवाओं की अहम भागीदारी ना हो। इस वक्त हम मौजूद हैं मुड़ियारी ग्राम पंचायत में, जो सथनी के अंतर्गत आता है, और इसके युवा सरपंच सनी समदरिया जी हमारे साथ हैं, जो महज 24 वर्ष की उम्र में इस गांव के सरपंच बने हैं और एक युवा होने के नाते ग्राम के विकास में और देश में ये क्या भागीदारी निभा सकते हैं, क्या भागीदारी निभाना चाहते हैं, इन सारी चीज़ों की बातचीत आज हम सनी समदरिया जी से करने वाले हैं। सबसे पहले आपका स्वागत करते हैं द खबरदार न्यूज़ पर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और आपके संघर्षों की शुरुआत कैसे हुई, यहीं से हम अपनी बातचीत की शुरुआत करेंगे। जैसे एक युवा के लिए राजनीति में आना सरल बात है, लेकिन किसी चुनाव को जीतना उतना ही कठिन कहा जा सकता है, क्योंकि कई सारे अनुभवी लोग भी यहाँ मौजूद होते हैं जिनसे संघर्ष करना पड़ता है, जिनके सामने आपको राजनैतिक पृष्ठभूमि तैयार करनी पड़ती है। तो कैसा रहा सफ़र, संघर्ष का सफ़र आपका?
संघर्ष मैंने 2018-19 से जनता जनार्दन की सेवा करना शुरू किया। हमारे ग्राम पंचायत सथनी के अंदर इतना भ्रष्टाचार, शासन प्रशासन का जो गरीब जनता जनार्दन तक उनसे आता था, गरीब जनता जनार्दन तक नहीं पहुंच पाता था। कुछ पंचायत के दलाल लोग थे, उनको ही पूरे जनता जनार्दन जनो एक गरीब जनता को मिलना चाहिए, तो ये सारे लोग वो खा लेते थे। जनता में इतना आक्रोश मचा था। मैंने जनता जनार्दन को देखा तो मैं सोचा कि किसी न किसी व्यक्ति को इनकी सेवा के लिए जागना जरूरी है। तो मैंने जनता जनार्दन का कार्य शुरू किया। मेरा पहले कोई राजनीतिक में इच्छा नहीं थी। मैं सेवा भाव से निरंतर जनता जनार्दन के लिए मैं चार वर्ष जनता जनार्दन का सेवा किया। मैं एक बहुत सामान्य परिवार से हूँ। हमारे पिताजी ने भी बहुत संघर्ष किए, चालीस वर्ष उन्होंने निरंतर दूध बेचा और मैंने भी जनता जनार्दन के साथ चार वर्ष निरंतर जब संघर्ष किया, चाहे वो आवास का मामला हो, चाहे वृद्धा पेंशन का मामला हो, कोई भी शासन प्रशासन की अगर योजनाएं आती थी तो सरपंच सचिव द्वारा उनको नहीं दिया जाता था। तो मैं जिला पंचायत, जनपद पंचायत, हर जगह से जनता जनार्दन का कार्य के लिए प्रयास करता था और लगभग बिना पद पदार के मैंने सत्तर परसेंट सथनी की जनता जनार्दन का कार्य करवाया। तो जनता जनार्दन ने बोली कि आपको इस बार अगर सामान्य सरपंची सथनी पंचायत में आती है तो आपको सरपंची का चुनाव लड़ना है। मैं बोला कि भैया ये सरपंची वगैरह हमारी बस की बात नहीं है, हमको आप सेवा करने दीजिए। तो बोले कि सेवा के लिए कुछ न कुछ तो पद चाहिए।
मैं बोला ठीक है। इसके लिए जैसे ही हमारा मन बना तो कुछ लोग बोलने लगे कि भैया 2000 पब्लिक 2200 मतदाता सथनी में है, 500 मतदाता मुड़ियारी में है, तो कैसे जीत पाओगे, अभी आप युवा हो, चुनाव मत लड़ो। लेकिन जनता जनार्दन ने हमको बोला कि ये कुछ नहीं है भाई, जितने आज तक मुड़ियारी के प्रत्याशी चुनाव लड़े तो उन्होंने संघर्ष नहीं किया। तो मैं बोला कि ठीक हो गया, मैं चुनाव लड़ता हूँ। मैंने चुनाव लड़ा और जो जितना मैंने संघर्ष किया था उससे कई ज़्यादा मुझे जनता जनार्दन ने आशीर्वाद प्रदान किया। मैं इतनी अपेक्षा नहीं रखा था कि जनता जनार्दन के मुझे इतना लाइक करती है, इतना पसंद करती है, इतना मुझे मत से जनता जनार्दन जिताएगी चुनाव।
जैसे कि आपने बताया कि एक सामान्य परिवार से आप जुड़े हुए हैं, तो आपके पिताजी या आपके बाबा जी के द्वारा राजनीति में इस गांव के लिए कोई योगदान या राजनीतिक उनकी पृष्ठभूमि आपकी नहीं रही है?
नहीं, कोई दूर दूर तक राजनीतिक से हमारा पूरा परिवार दूर दूर तक कोई राजनीतिक में कोई संबंधित राजनीतिक हमारे परिवार में कोई नहीं।
फिर अचानक से ऐसा क्या हुआ कि जिसकी वजह से आपको राजनीति में आने की प्रेरणा मिली या लोगों की सेवा के लिए आप सामने आए, लोगों की समस्याओं को लेकर के सामने आए और फिर आखिरी में आपने चुनाव लड़ने की इच्छा वो की, चुनाव लड़ा, चुनाव जीते, तो ये आखिर प्रेरणा कहाँ से आई आपकी?
प्रेरणा भ्रष्टाचार, पंचायत में लूट, जनता जनार्दन का अधिकार न मिलना, जनता जनार्दन को दर दर काम के लिए भटकना, शासन प्रशासन की जो जनता जनार्दन के लिए राह से आती है उसका उपयोग न करना, भ्रष्ट भ्रष्टाचारी सरपंच सचिव द्वारा उसको खा लेना। मानो एक हमारे सथनी पंचायत में इस तरह का आतंक यहाँ के सरपंच सचिव द्वारा मचाया गया था कि एकदम मुड़े सथनी पंचायत में एकदम हाहाकार इन लोगों के उसमें से मचा था। तो मैंने ये सोचा कि किसी न किसी को आना पड़ेगा, नहीं है तो हमारे पंचायत का भविष्य विकार हो रहा है। जो ये भ्रष्ट लोग हैं, जो सचिव सरपंच हैं, तो ये तो कोई भी हमारे जनता जनार्दन का लाभ ही नहीं दे रहे हैं। यहाँ तो पांच लोगों में सतनी चल रही है। तो मैंने सोचा कि किसी न किसी को जागना पड़ेगा, जनता जनार्दन के हक अधिकार के लिए बोलना पड़ेगा, क्योंकि ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र को बचाने के लिए किसी न किसी व्यक्ति को जागना जरूरी है।
और आपने ये चुनाव लड़ा और जीता।
जी।
आपके चुनाव जीतने के बाद इस ग्राम पंचायत में जो मूलभूत समस्याएं थी, जिन समस्याओं को लेकर के आपने इस क्षेत्र में आना जरूरी समझा, तो क्या सुधार करने की कोशिश की और क्या सुधार अब तक आप कर चुके हैं?
जी। जी। जी।
क्योंकि चुनाव को भी अब लगभग छः महीने पूरे होने वाले हैं, तो क्या सुधार किया आपने?
जी। मैंने सबसे पहले ग्राम पंचायत में एक ये नियम निकाला कि हफ्ते में तीन दिन पंचायत भवन खुलना अनिवार्य है।
क्योंकि जितने काम हो तो पंचायत भवन के माध्यम से हो, पंचायत भवन में कोई दलाल ना तैयार हो, जो शासन प्रशासन की योजनाएं आती हैं वो डायरेक्ट सरपंच, सचिव, पटवारी, उससे जनता डायरेक्ट फेस टू फेस बात कर सके, किसी के घर ना जाना पड़े। सबसे पहला तो कार्य मैंने पंचायत भवन के लिए ओपन करवाया। इसके बाद सरपंच बनते ही मैंने यहाँ पर इतने मनों की जैसे समग्र आईडी हो गया, और <clears throat> समग्र आईडी के अलावा जिन लोगों को खाद्यान्न नहीं मिल रहा था, पेंसिल के लिए जो कुछ लोग बच गए थे उनको यानी कि मैंने 20-22 लोगों की पेंसिल स्वीकृत करवाया, करीब 250-300 लोगों को खाद्यान्न में नाम जुड़वाया। एक मनो की पंचायत में आप भी देख के विजिट करिएगा, इस समय अलग देखने को आपको मिलेगा। पंचायत में बहुत सारी योजनाएं के लिए हमारा प्रपोजल तैयार हो चुका है कि हर बस्तियों में, चाहे हमारे हरिजन भाई हों, चाहे आदिवासी भाई हों, चाहे पिछड़ा भाई हो, हर जगह पीसीसी रोड का निर्माण, पानी की पंचायत व्यवस्था, पंचायत भवन टाइम से खुले, जो भी शासन प्रशासन के लाभ है वह गरीब जनता जनार्दन तक पहुँचे। मानो कि एक मैं सोचता हूँ कि जिस तरह मुझे जनता जनार्दन ने ऐतिहासिक मतों से हमें विजयी दिलवाई है, तो सथनी पंचायत का ऐतिहासिक कार्य भी होना चाहिए।
एक चीज़ आपसे।